अगर आप भी देखते हैं सुनहरे भविशे का सपना बना चाहते हैं IAS, IPS या IFS तो विजिट करें चानक्या IAS Academy चंडिगर ब्रांच नैशनल हाईवे 154 मंडी पठान कोट उर्ला के समीब थाना मोड और मैगल के पास आज सुभे दोनों मार्ग बंध हो गए दोनों ही जगे दरजनों वाहन लगभग तीन घंटे तक जाम में फंसे रहे उर्ला के थाना मोर पर चट्टान खिसकने से भारी मात्रा में मलबा और पेर सडक पर आ गए इसी बीच विवा की JCB मशीन भी हाईवे को बहाल करने के लिए पहुँच गए सुभे 6 बजे बंध हाईवे को 9 बजे यातायात के लिए बहाल कर दिया गया उधर मैगल के पास भी मलबा सडक पर आगिरा मार्ग को JCB मशीन के माध्यम से एक घंटे के भी दर बहाल कर दिया गया उर्ला के पास लगे जाम में जुगिंदे नगर कॉलिज के लिए परिक्षा देने वाले चात्रों के साथ साथ स्कूली बच्चों की अलावा आम रहगीरों को तीन घंटे तक जाम में फासना पड़ा कि समयोगीरों कर दकाते जाम मनकुने के काप इते हैंसे अलावश संताउ आप संधी आपल्सक्राहि करूद मैं प्ला करने के मकार दांटे कर वाले बच्चों मुझे ibk के जिए को ठोיכ स्च्मरे। दिवे हिमाचल टीवी के लिए पधर से नवीन निश्चल शर्मा की रिपोर्ट